आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
The proportion of an allele in the gene pool to the total number of allele at a given locus is called. यहाँ पे पूछा गया है कि किसी एक allele को अगर हम लोग gene pool से लेते हैं टोटल allele के हिसाब से, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं। तो बेसिकली जाहिर सा बात है कि इसको हम लोग फ्रीक्वेंसी यानी जीन फ्रीक्वेंसी के नाम से डिनोट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक allele को आउट ऑफ टोटल allele निकाला जाता है, जो कि जीन फ्रीक्वेंसी में भी किया जाता है। इसलिए हमारा सेकंड ऑप्शन ही क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बाकी भी हम लोग देख लेते हैं। तो पहला ऑप्शन है gene pool, और gene pool का मतलब क्या होता है, तो बेसिकली gene pool एक ऐसा प्रोसेस होता है जहाँ पे कलेक्शन किया जाता है डिफरेंट जीन्स का, जो कि कहाँ पाए जाते हैं, तो डिफरेंट जीन्स जो कि इंटरब्रीडिंग कम्युनिटी का होता है, यानी सेम स्पीशीज के इंटरब्रीडिंग पॉपुलेशन के जो जीन्स होते हैं उनको एक साथ कलेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट होता है जीन फ्लो, जिसका मतलब होता है कि ट्रांसफर ऑफ जेनेटिक मटेरियल। कहाँ से, तो ये जेनेटिक मटेरियल जो है वो ट्रांसफर होता है from the parent to offspring, और इसी वजह से क्या होता है कि जो जीन फ्लो है वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन ट्रांसफर होता है। नेक्स्ट है जेनेटिक ड्रिफ्ट, और जेनेटिक ड्रिफ्ट का मतलब होता है कि random changes in the population, और ये जो रैंडम चेंजेस होते हैं ये क्या करते हैं, ये आगे जाके इवोल्यूशन को क्रिएट करते हैं, जो कि किसी डिजास्टर या फिर रैंडमली कुछ अनयूजुअल चेंजेस के लिए होता है इन अ पॉपुलेशन। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन गिवन है उस हिसाब से जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा जीन फ्रिक्वेंसी, और उसी को हम लोग टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।